नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News. पेश है 27 मई शुक्रवार सुबह सवा आठ बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा जारी नेशनल अचीवमेंट सर्वे 2021 में लर्निंग लेवल रिपोर्ट में राजस्थान के विद्यार्थियों ने राष्ट्रीय औसत से बेहतर प्रदर्शन किया है, जो हमारी सरकार द्वारा शिक्षा की बेहतरी के लिए किए गए प्रयासों का नतीजा है। गहलोत ने केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के जारी इस सर्वे के बाद ये बात कही। उन्होंने कहा कि कोविड की मुश्किलों के बावजूद हमारे बच्चों का लर्निंग लेवल अच्छा हुआ है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राजस्थान शिक्षा एवं स्वास्थ्य में एक मॉडल स्टेट बन रहा है। ये हम सब राजस्थानियों के लिए गर्व का विषय है। राजस्थान में चार सीटों पर हो रहे राज्यसभा चुनाव में बाड़ेबंदी को लेकर प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा का बड़ा बयान सामने आया है। गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा कि कांग्रेस पार्टी एकजुट है और कांग्रेस में किसी तरह की कोई गुटबाजी नहीं है। राजस्थान में कांग्रेस सरकार की गुड गवर्नेंस है। उन्होंने कहा कि बाड़ेबंदी की जरूरत कांग्रेस को नहीं बल्कि बीजेपी को है, चूंकि बीजेपी कई धड़ों में बैठी हुई है। गोविंद सिंह डोटासरा ने प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय में मीडिया से बातचीत करते हुए राज्यसभा चुनाव में तीन सीटों पर जीत का दावा किया है। डोटासरा ने कांग्रेस विधायकों और निर्दलीय विधायकों की नाराजगी के सवाल पर कहा कि कांग्रेस में कोई नाराज नहीं है। आईआईटी मुंबई से बीटेक करने के बाद तीन दोस्तों ने आधुनिक खेती की राह चुनी है। कोटा के अंकित राठी, अभय सिंह और श्री गंगानगर के अमित कुमार ने खेती की हाइड्रोपोनिक तकनीक का प्रयोग किया है। इस तकनीक में युवाओं ने सब्जी की फसल को पानी में उगाया है। तीनों युवाओं ने किसी बड़ी कंपनी में नौकरी की बजाय आधुनिक खेती को अपनाया और कोटा में बिना मिट्टी व कोकोपिट्स व पेस्टिसाइड्स के आधुनिक खेती का स्टार्टअप शुरू किया। वे प्रतिदिन 800 से 900 किलो टमाटर सहित अन्य सब्जियों की पैदावार प्रतिदिन ले रहे हैं, जिसे दिल्ली, मुंबई व अन्य शहरों में भेजा जा रहा है। भारतीय महिला मुक्केबाजों ने तुर्की के इस्तानबुल में आयोजित महिला विश्व चैंपियनशिप में शानदार प्रदर्शन किया। बावन किलोग्राम वर्ग में निखत जरीन ने स्वर्ण पदक जीतकर देश का नाम रोशन किया। निखत के अलावा मनीषा और प्रवीण ने कांस्य पदक प्राप्त किया। देशवासी महिला मुक्केबाजों के पदक जीतने पर खुशी व्यक्त कर रहे हैं। देश की झोली में मेडल दिलाने में अलवर के बॉक्सर गिरीश शर्मा ने अहम भूमिका निभाई। महिला विश्व चैंपियनशिप के लिए गिरीश भारतीय टीम के कोच थे। गर्मियों की छुट्टियां आते ही ट्रेनों में रिजर्वेशन का जबरदस्त दबाव बढ़ गया है। यात्रियों की संख्या में दोगुने से ज्यादा इजाफा हुआ है। इसके तत्काल समाधान के लिए रेलवे ने स्पेशल अस्थायी ट्रेनों का संचालन शुरू किया था, लेकिन ये इंतजाम नाकाफी साबित हुए। लिहाजा उत्तर पश्चिम रेलवे ने अब स्थायी तौर पर 21 ट्रेनों में 27 डिब्बों की बढ़ोतरी एक साथ की है। अब उम्मीद जताई जा रही है कि इस कदम से यात्रियों का सफर आसान हो सकेगा। ये डिब्बे ऐसी ट्रेनों में जोड़े गए हैं जो धार्मिक, ऐतिहासिक और पर्यटन स्थलों वाले शहरों से जुड़ी हैं। महात्मा गांधी स्कूल में एडमिशन की डिमांड बढ़ते देख शिक्षा विभाग ने मानदंडों में परिवर्तन कर दिया है। अब तक उन्हीं गांव में महात्मा गांधी अंग्रेजी माध्यम स्कूल खुल सकते थे जहां 4000 की आबादी है, लेकिन अब इसे घटाकर 3000 कर दिया गया है। इतना ही नहीं, शहरी क्षेत्र में स्कूल बिल्डिंग का अभाव होने के कारण हिंदी माध्यम के परिसर में ही सुबह अंग्रेजी माध्यम स्कूल चलेंगे। शिक्षा विभाग ने पिछले दिनों राज्य भर में 2000 से ज्यादा अंग्रेजी माध्यम स्कूल खोलने की घोषणा की थी। इसके लिए शहरी क्षेत्र में तो स्थान ही नहीं मिल रहा।
राजस्थान उच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीश संदीप मेहता और न्यायाधीश विनोद कुमार भारवानी की खंडपीठ ने स्थायी लोक अदालत में अध्यक्ष पद पर न्यूनतम सात साल की वकालत करने वाले अधिवक्ताओं को भी नियुक्त किए जाने के प्रार्थना पत्र पर भारत सरकार के विधि सचिव, राज्य के मुख्य विधि एवं न्याय सचिव, हाईकोर्ट और राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण से जवाब तलब किया है। एडवोकेट वासुदेव दाधीच ने अधिवक्ता अनिल भंडारी के माध्यम से दायर जनहित में संशोधन प्रार्थना पत्र पेश कर कहा कि विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सतासी में जिला न्यायाधीश या सेवानिवृत्त जिला न्यायाधीश ही अध्यक्ष पद पर आसीन हो सकता है। सो इसमें ये प्रावधान भी समाहित किया जाए कि न्यूनतम सात साल की वकालत करने वाले अधिवक्ता भी अध्यक्ष पद के वास्ते पात्र और योग्य माने जाएं। बीकानेर नगर निगम की शुक्रवार को होने वाली साधारण सभा की बैठक असाधारण हो सकती है। इस बैठक का बहिष्कार करने की तैयारी विपक्ष नहीं बल्कि सत्ता पक्ष कर रहा है। निगम मेयर और आयुक्त के बीच चल रही खींचतान के बीच आयुक्त ने ही बैठक आहूत की है, जिसे मेयर ने असंवैधानिक करार दिया है। माना जा रहा है कि मेयर सुशीला कंवर राजपुरोहित अपने समर्थक पार्षदों के साथ मीटिंग का बहिष्कार कर सकती हैं। वहीं पार्षदों के एक सोशल मीडिया ग्रुप में आयुक्त ने साधारण सभा की बैठक में हिस्सा नहीं लेने वाले पार्षदों पर कार्यवाही की चेतावनी दी है। सहायक जनसंपर्क अधिकारी भर्ती परीक्षा 2021 को लेकर हाईकोर्ट में एक और रिट दायर की गई है। अभ्यर्थी वैभव शर्मा सहित अन्य ने विवादित प्रश्नों को लेकर हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। इसमें पंद्रह से अधिक सवालों, परीक्षा में मूल्यांकन के लिए अपनाए गए फॉर्मूले, आउट ऑफ सिलेबस प्रश्न और एक ही प्रश्न के मल्टीपल आंसर को लेकर अधिवक्ता धीरज पालिया की ओर से हाईकोर्ट में याचिका प्रस्तुत की गई है। इससे पहले भी कुछ अभ्यर्थी प्रश्नों की समस्या को लेकर हाईकोर्ट में रिट लगा चुके हैं, लेकिन जिसके बाद हाईकोर्ट ने राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड और डीआईपीआर से जवाब तलब किया था। इसके बावजूद चयन बोर्ड ने आनन फानन में भर्ती प्रक्रिया में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया पूरी कर ली है। गर्मी से एक दो दिन की राहत के बाद नौतपा का असर बीकानेर संभाग के बीकानेर, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़ और चूरू जिलों में साफ तौर पर नजर आ रहा है। शनिवार व रविवार को तो इन चारों जिलों में लू के हालात रहेंगे, जबकि बीकानेर संभाग के अलावा जैसलमेर में भी ऐसी ही स्थिति रहेगी। मौसम विभाग की भविष्यवाणी में इन पांच जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। जोधपुर जिले के शेरगढ़ थाना क्षेत्र के डेरिया गांव में कुछ दिन पूर्व एक मकान में नकबजनी की वारदात करने वाले शातिर चोर देचू क्षेत्र के चामू गांव के ओमाराम देवासी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। इस शातिर चोर से चोरी किए गए सामान की बरामदगी के प्रयास किए जा रहे हैं। अभी तक की पूछताछ में इसने चार स्थान पर चोरी करना स्वीकार किया है। ये चोर अपने साथी के साथ बाइक पर सवार होकर पहले रैकी करता और रात में चोरी कर भाग निकलता। पुलिस उसके साथी की तलाश कर रही है।
बीकानेर के छत्तरगढ़ में जमीनों के पंजीयन में अवैध तरीके से अतिरिक्त रुपए वसूलने के मामले में भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने अकाउंटेंट को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि कुछ अन्य अधिकारी व कर्मचारी भी एसीबी के हत्थे चढ़ सकते हैं। एसीबी इस हेराफेरी के पूरे रैकेट का पर्दाफाश करने की तैयारी में जुटी हुई है। ब्यूरो को बुधवार रात हुई कार्यवाही में अकाउंटेंट का काम कर रहे इरफान खान को गिरफ्तार किया है। उससे पुलिस को दो लाख सत्तर हजार रुपए की बेहिसाबी रुपए मिले थे। जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय के बीए सेकंड ईयर के इतिहास विषय का पहला पेपर आउट होने का आरोप लगाते हुए अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने गुरुवार को केंद्रीय कार्यालय के बाहर जमकर प्रदर्शन कर नारेबाजी की। उन्होंने कुलपति के नाम का ज्ञापन सौंप दोषी अधिकारियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई और पूरे मामले की निष्पक्ष जांच की मांग। एबीवीपी के विश्वविद्यालय इकाई अध्यक्ष सचिन राजपुरोहित ने बताया कि बीए सेकेंड ईयर के इतिहास विषय का पहला पेपर परीक्षा शुरू होने से पहले ही सोशल मीडिया पर आ गया था। इसको लेकर बड़ी संख्या में एबीवीपी से जुड़े छात्रों ने केंद्रीय कार्यालय के बाहर प्रदर्शन कर पेपर आउट होने के पूरे मामले की निष्पक्ष जांच कराने की मांग की। जोधपुर में गुरु का तालाब स्थित श्री चिंतामणि पार्श्वनाथ जैन मंदिर में 30 जून को चतुर्मास प्रवेश होगा। मंदिर के ट्रस्टी ओम प्रकाश चोपड़ा ने बताया कि नीतिसूरी समुदाय की साध्वी रत्नमाला, मुक्तिमाला, दिव्या रतनमाला महाराज का प्रवेश 30 जून को सुबह होगा। वे महावीर नगर से विजयलक्ष्मी रतनचंद मेहता के घर से सुबह चातुर्मास के लिए रवाना होंगे। जोधपुर शहर के राजीव गांधी नगर थाना के अंतर्गत बकरा मंडी के पास गुरुवार दोपहर एक कार साइड को लेकर बवाल हो गया। पाक विस्थापित हिंदू बस्ती का व्यक्ति अपनी वैन से आ रहा था। उसके सामने बकरा मंडी में आए व्यक्ति ने अपनी पिकअप लगा दी, जिस पर दोनों के बीच बहस हो गई। इस दौरान बकरा मंडी से बड़ी संख्या में लोग आ गए और पथराव शुरू कर दिया। विस्थापित परिवार को निशाना बनाते हुए कार चालक व एक महिला के साथ मारपीट की गई। उसके दुकान और घर पर पथराव किया गया। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची। आला अधिकारियों के सामने पीड़ित विस्थापितों ने अपनी व्यथा सुनाई। इसके बाद पुलिस ने उन्हें निष्पक्ष कार्यवाही का आश्वासन दिया। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।